दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपके स्कूल का कोई भी टीचर है, आपके कॉलेज का कोई भी टीचर है और फिर वह आपको हर बार बिना मतलब का पीटता है या फिर मतलब का भी पीटता है, तो फिर आप उनकी यहाँ पर शिकायत कहाँ करेंगे। दोस्तों, कानून के मुताबिक बेवजह या फिर वजह का भी पीटना गैर कानूनी है, यह कानून के खिलाफ है। तो फिर यहाँ पर कोई भी स्कूल का, कॉलेज का टीचर आपको पीट नहीं सकता है। अगर कोई भी स्टूडेंट कुछ भी गलत करता है तो फिर वह उन्हें टीसी दे सकता है, लेकिन उन्हें पीटना यह कानून के खिलाफ है। कई बार स्कूलों में यह देखा जाता है कि कुछ टीचर किसी बच्चे को पर्सनली ले लेते हैं, वो अपनी निजी बात को मनवाने के लिए, अपना ईगो को पूरा करने के लिए भी किसी बच्चे को टारगेट कर लेते हैं और बिना मतलब का हमेशा पीटते रहते हैं। क्या दोस्तों ऐसा होता है या फिर नहीं, आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। कई टीचर खड़ूस टाइप के होते हैं, वे पूरे स्टूडेंट को भी मतलब का पीटते रहते हैं। अगर कोई स्टूडेंट नहीं भी पढ़ता है तो भी पीटना गैर कानूनी है, मैंने पहले भी बताया और फिर बता रहा हूँ। कई बार कोई स्टूडेंट अगर फ़ी नहीं देता है तो फिर यह भी कारण होता है कि टीचर उसे बार बार कोई ना कोई बहाना बनाकर उसे पीटते रहते हैं। कई बार तो मैंने यह भी देखा है कि जो बच्चा कमज़ोर होता है, यहाँ पर बदमाशी कोई और करता है, और अगर कोई बच्चा कमज़ोर है, सीधा साधा है, तो टीचर बार बार उसे ही अपना टारगेट बनाते हैं और उसे ही पीटते हैं। तो अब यहाँ पर सवाल उठता है कि कोई भी टीचर स्कूल का हो या फिर कॉलेज का हो, ट्यूशन का हो, कहीं का हो, अगर स्टूडेंट को बार बार पीटे तो फिर यहाँ पर क्या किया जाएगा। दोस्तों, अगर वह पूरे बच्चे को पीटता है, वो किसी एक बच्चे को ही बार बार पीटता है, तो यहाँ पर चाहिए कि आप एक एप्लीकेशन लिखें और अगर और भी बच्चा उनसे परेशान है उनके पिटाई से, तो सभी बच्चे उस एप्लीकेशन पर अपना सिग्नेचर कर देंगे। या फिर अगर एक बच्चे को ही प्रॉब्लम है, एक बच्चे को ही वह टारगेट किए हुए हैं, तो फिर वही बच्चा अपना सिग्नेचर भी करेगा और फिर जो स्कूल के, कॉलेज के प्रिंसिपल होते हैं उन्हें वह एप्लीकेशन दे देगा। अगर एप्लीकेशन देने के बाद वे कोई भी एक्शन नहीं लेते हैं तो फिर आप यहाँ पर अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन में, आपके एरिया का, आपका जहाँ पर स्कूल है, कॉलेज है, उस एरिया का जो भी पुलिस थाना है, आप वहाँ पर जाकर उनके खिलाफ complain करें, आप एफआईआर दर्ज करवाएं। चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट के सेक्शन 23 और राइट टू एजुकेशन एक्ट के सेक्शन 17 के अनुसार किसी बच्चे को पीटना पूरी तरह से गैरकानूनी है और इसमें जो भी दोषी टीचर हैं उन्हें जेल या फाइन या फिर जेल और फाइन दोनों हो सकता है। आप एक बार तो पुलिस थाने में जाकर complain करके देखिए, फिर देखिए कितना तेज़ी से कार्रवाई होता है और फिर जो टीचर होते हैं वे सीधे जेल जाएंगे। पुलिस भी ऐसे मामले को काफ़ी गंभीरता से लेती है।
तो अगर आपके स्कूल का, कॉलेज का कोई भी टीचर वह खड़ूस है, वह बेमतलब का बार बार आपकी पिटाई करता है, आप परेशान हैं, स्कूल के जो प्रबंधक हैं, जो प्रिंसिपल हैं, वह आपकी बात को नहीं सुन रहे हैं, आपने कई बार शिकायत किया है, तो आप बिना सोचे समझे सीधे पुलिस से एक बार complain करें। और अगर पुलिस आपकी नहीं सुनती है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज करके बताएं। मेरा इंस्टाग्राम पर यूज़र नेम है प्रीतेश वन फाइव एट फोर। फिर उसके बाद मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि अगर स्कूल कॉलेज से आप परेशान हैं, आपके टीचर बार बार पिटाई करते हैं और आपने पुलिस से भी complain किया लेकिन पुलिस ने भी कोई कार्रवाई नहीं की, तो फिर आपको कहाँ जाना चाहिए। फिर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। लेकिन अभी अगर आपके स्कूल का टीचर, आपके कॉलेज का टीचर आपकी पिटाई करता है तो पहले आप पुलिस स्टेशन में जाएं और complain करें। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं आपके वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर आपके मन में और कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर कोई भी बात करना हो तो मैंने पहले भी बोला और फिर बोल रहा हूँ कि आप मेरे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मुझसे बात कर लें। मेरा आईडी वही है प्रीतेश वन फाइव एट फोर। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।